सो गाइस कुछ दिन पहले free fire e sport world cup हुआ था, जहां पर बहुत सारे तगड़े तगड़े टीम आए थे अलग अलग कंट्री से, लेकिन कोई एक टीम वर्ल्ड कप लेके निकल गया, वो था टीम इंडिया। अरे भाई, इंडिया का एक भी टीम नहीं था। वही तो मैं गरेना वालों से बोल रहा हूँ, क्यों नहीं था? जब free fire max इंडिया में है तो ई स्पोर्ट होना चाहिए, यस या नो, कमेंट में बताओ। But free fire e sports world cup 2024 का विनर है टीम फाल्कन। लेकिन ये सब मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आज का वीडियो Esports के रिलेटेड होने वाला है। तो Esports worldcup में जितना भी प्लेयर थे वो कौन-कौन सा कैरेक्टर को अपने स्किल स्लॉट में यूज करते हैं, उनके बारे में आज हम एक-एक करके बात करेंगे। टोटल ये 10 कैरेक्टर को सबसे ज्यादा Esports worldcup में यूज किया गया था। क्यों, किस लिए, सब कुछ बताऊंगा, थोड़ा सब्र करो। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से कर लो और यहाँ से बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना ऐसे वीडियोस के लिए। तो सबसे पहले एक्टिव कैरेक्टर से शुरुआत करते हैं। नंबर 1 तासुया कैरेक्टर। इसका एबिलिटी तो आपको पता होगा, स्पीड इंक्रीज करता है और इसका स्किल को एक सेकंड के गैप में दो बार यूज कर सकते हो। तो ई स्पोर्ट में तासुया कैरेक्टर को ज्यादातर रसर प्लेयर यूज करते हैं फास्ट मूवमेंट दिखाने के लिए। जैसे कि ये देखो, यहाँ दो टीम के बीच में फाइट चल रहा है और ये प्लेयर तासुया का स्किल को कितना अच्छा से यूज करके कैसे अपना पोजीशन चेंज कर रहा है और रस कर रहा है। जैसे ही इसको डैमेज लगता है वो तुरंत तासुया का स्किल को यूज करके कवर में चला जाता है, फिर दोबारा स्किल को यूज करके उस एनिमी के ऊपर रस कर देता है। तो ऐसे स्ट्रेटेजी एक रसर के अंदर होना चाहिए। अगर उस समय पर वो मेडी लगाने के लिए बैठ जाता तो किल भी नहीं मिलता और उल्टा उसके ऊपर रस हो जाता। एक और क्लिप देखो, वही सेम प्लेयर है, कैसे तासुया का स्किल को यूज करके रस किया एनिमी के ऊपर। अब एनिमी का फोकस इस प्लेयर के ऊपर था, लेकिन पीछे से उसका टीममेट आके उसको नॉक कर देता है। तो ये होता है team planning. Okay, then number 2 Skyler. OB45 update से पहले स्काइलर को कोई यूज नहीं करता था, बट अब एक स्क्वाड में एक या दो प्लेयर के पास स्काइलर कंपलसरी होगा, क्योंकि अब स्काइलर का स्किल को लगातार दो बार यूज कर सकते हो ग्लूवल डिस्ट्रॉय करने के लिए। E-Sports Player स्काइलर को क्यों यूज करते हैं? कोई भी Esports लेवल का टूर्नामेंट जाके देख लो, ज्यादातर फाइट लास्ट दो जोन में होता है और तभी सभी प्लेयर के पास लगभग 10 से 12 ग्लूवल होता है। और कुछ चालाक प्लेयर नायरी कैरेक्टर को यूज करते हैं ग्लूवल का ड्यूरेबिलिटी इंक्रीज करने के लिए। बट अगर तुम्हारे पास स्काइलर होगा तो तुम एक झटके में पूरा स्क्वाड खत्म कर सकते हो। इस क्लिप को देखो कैसे लास्ट जोन में स्काइलर का यूज किया जा रहा है। सो गाइस, मैं जितना भी देखा स्काइलर को ज्यादातर rusher and sniper player use कर रहे थे Esports worldcup में। Then next एक एक्टिव कैरेक्टर को देख के मैं सरप्राइज हो गया था, ए वन टू फोर कैरेक्टर। ये एक ऐसा कैरेक्टर है जो एनिमी का पूरा स्किल स्लॉट ब्लॉक कर देता है और Esports worldcup में इस कैरेक्टर को सपोर्टर या फिर नेडर प्लेयर यूज कर रहे थे। क्यों, बताता हूं। देखो, जब तुम एक स्क्वाड को स्पॉट करते हो और उनके साथ फाइट स्टार्ट होता है तो रसर उनके ऊपर शॉर्ट रेंज फाइट के लिए पुश करता है। उस टाइम जिसके पास ए वन टू फोर होगा उसको क्या करना है, जहां पर ओपोनेंट स्क्वाड है उस डायरेक्शन में ए वन टू फोर स्किल को फेंक देना है। उनको 25 का डैमेज लगेगा और 20 सेकंड के लिए पूरा स्किल स्लॉट ब्लॉक हो जाएगा। फिर आप आराम से शॉर्ट रेंज में घुस के ओपोनेंट स्क्वाड को पूरा वाइप आउट कर सकते हो। जैसे कि इस क्लिप को देखो, लास्ट जोन में कोई एक player A one two four का स्किल फेंकता है इस स्क्वाड के ऊपर और इनका पूरा स्किल स्लॉट ब्लॉक हो जाता है और वो बुया मिस कर जाते हैं। सो गाइस मुझे नहीं लगा था कि ए वन टू फोर का भी यूज होगा, बट ये Esports है, रैंक मैच नहीं।
ठीक है, समझ गया।
The next number four Iris character. ये भी कमाल का एक्टिव कैरेक्टर है जो अपने टीम को बैकअप देता है, जैसे कि स्नाइपर हो गया या फिर असॉल्टर हो गया, वो इस कैरेक्टर को यूज करते हैं। आयरिस का एबिलिटी जिसको नहीं पता बताता हूँ, अगर कोई एनिमी ग्लूअल के पीछे से छिप के फायर कर रहा है तो आपको क्या करना है, आयरिस का स्किल को यूज करके वॉल में एक दो गोली फायर करना है, फिर उस एनिमी के ऊपर टैग शो करेगा और गोली ग्लूअल को पेनिट्रेट करके डायरेक्ट एनिमी को जाके लगेगा। मींस गोली ग्लूअल के आर पार डायरेक्ट जाके एनिमी को लगेगा। तो जैसे कि मैं बताया, Esports में आयरिस को ज्यादातर बैकअप देने वाले प्लेयर यूज करते हैं, दूर से ग्लूअल के आर पार एनिमी को डैमेज दे सके इसीलिए। तो ये चार active character Skyler, Tatsuya, A one two four and Iris को Esports Worldcup में सबसे ज्यादा यूज किया गया था। और भी कुछ एक्टिव कैरेक्टर है जिनको तीन चार प्लेयर यूज कर रहे थे। एक तो है स्टेफी, ग्रेनेड वगैरह से बचाएगा, और एक है काशी, न्यू कैरेक्टर है, कमाल का एबिलिटी है, अनलिमिटेड एचपी देता है। इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो आ चुका है, एक बार चेकआउट कर लो। तो एक्टिव कैरेक्टर हो गया, बात करते हैं सबसे ज्यादा यूज होने वाला पैसिव कैरेक्टर का। नंबर वन एंड्रयू। ये कॉमन कैरेक्टर है, इसको स्क्वाड के सभी प्लेयर यूज करते हैं क्योंकि एंड्रयू डैमेज रिडक्शन करता है और स्क्वाड के सभी प्लेयर अगर एंड्रयू को यूज करेंगे तो आपको कम डैमेज लगेगा, इसीलिए Esports Player एंड्रयू को यूज करते हैं। Then second passive character है थीवा। देखो नॉर्मल रैंक मैच में एक टीममेट एलिमिनेट हो जाने से ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता है, बाद में आप उसको रिवाइव कर सकते हो, लेकिन Tournament में भी रिवाइवल का ऑप्शन होता है, बट अगर आपका टीममेट ऑन the spot अगर रिवाइव हो जाए तो बेस्ट है, क्योंकि Tournament में एक बार एलिमिनेट हो जाने के बाद पहले तो रिवाइव करना मुश्किल हो जाता है। अगर चलो आप रिवाइव कर भी देते हो तो लूट का इश्यू होगा और ओपोनेंट टीम को आपका लोकेशन भी पता चल जाएगा, तो टीम को बहुत कुछ फेस करना पड़ेगा। इसीलिए Esports Player थीवा को यूज करते हैं, 70% फास्ट रिवाइव करेगा, प्लस रिवाइव टीममेट को 60 एचपी मिलेगा और तुम्हारा टीममेट का जल्दी से हेल्थ रिकवर हो जाएगा और वो भी फाइट के लिए रेडी हो जाएगा। Then number three Joseph character. इसके अंदर एक जबरदस्त पावर है, एक डिफेंसिव कैरेक्टर है जो एनिमी से आपको प्रोटेक्ट करता है। कैसे बताता हूं। जैसे कि मैं आपको बताया A one two four and Iris को Esports Player बहुत यूज करते हैं, तो इन दोनों का स्किल से आपको एक ही कैरेक्टर बचा सकता है, वो है जोसेफ। सिर्फ A one two four and Iris से नहीं, हुमर, राइडन, मोको, सीरू, ओथो, जितना भी स्किल स्लो डाउन करने वाला कैरेक्टर है या मार्किंग शो करने वाला कैरेक्टर है या फिर स्किल साइलेंट करने वाला कैरेक्टर है, सबका स्किल को ब्लॉक कर देता है जोसेफ कैरेक्टर। और ऊपर से टेन परसेंट मूवमेंट स्पीड भी मिल जाएगा जोसेफ को यूज करने से। तो ये कैरेक्टर रसर के लिए बेस्ट है। Then number four Suji character. अब आप लोग बोलोगे सूजी को कौन यूज करता है? भाई Tournament में सूजी का यूज होता है, जब तक ये रिवाइवल कार्ड का ऑप्शन रहेगा तब तक सूजी का यूज होता रहेगा।
बैटल रॉयल में जो कॉइन मशीन होता है वो नॉर्मली 200 कॉइन देता है, लेकिन सूजी को यूज करने से 300 कॉइन मिलेगा। तो जितना ज्यादा कॉइन उतना ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। नॉर्मली हम अपने टीममेट को जब सुपर रिवाइवल कार्ड से रिवाइव देते हैं तो 600 कॉइन का जरूरत पड़ता है। तो 600 कॉइन के लिए तीन कॉइन मशीन खोजना पड़ेगा। अगर तुम्हारे पास सूजी होगा देन दो कॉइन मशीन में हो जाएगा, क्योंकि सूजी को 300 कॉइन मिलता है। इसीलिए Esports Player सूजी को यूज करते हैं अपने टीममेट को जल्द से जल्द रिवाइव दे सके। Then number five Alvaro character. सभी टीम में एक बॉम्बर या नेडर कंपलसरी होगा और वो अल्वारो को यूज ना करे ऐसा हो ही नहीं सकता। क्लास कोड में एक ही ग्रेनेड ले सकते हो और यहाँ तुम जितना चाहो उतना ग्रेनेड उठा लो, क्योंकि अल्वारो के बिना नेडर प्लेयर अधूरा है। एंड लास्ट दो पैसिव कैरेक्टर है, एक रसर के लिए सैनी, दूसरा स्नाइपर और सपोर्टर के लिए जेबी। देखो अगर आप रसर और तासुआ के साथ सैनी को यूज करके रस करते हो then Saini 40 shield point आपको और आपके आसपास टीममेट को देगी। और जेबी क्या करता है, अगर तुम्हारे पास ईपी होगा देन डैमेज लगने पर 8% ईपी लॉस होगा। तो ये 6-7 पैसिव कैरेक्टर का use Esports Worldcup में बहुत ज्यादा देखने को मिला था। और भी बहुत कुछ e sports related tips and tricks बताऊंगा, लेकिन बात एक जगह में आकर रुक जाता है कि Free fire इंडिया कब आएगा, इंडिया में official free fire e sports tournament कब होगा, किसी को कुछ नहीं। लेकिन अभी Free fire कम्युनिटी में जो कुछ भी चल रहा है उसको देख के तो ऐसा लग रहा है कि Free fire बहुत जल्द देखने को मिल सकता है। अगर सारे क्रिएटर एक साथ मिलकर आवाज उठाए तो कुछ हो सकता है, और वंस एक बार Free fire इंडिया में आ जाएगा तो फिर ई स्पोर्ट जैसे पहले होता था वैसे होगा। So guys, Free Fire India कब आएगा इसके बारे में मैं कुछ बोल नहीं सकता हूँ, क्योंकि मैं पार्टनर प्रोग्राम में ना पहले था ना अभी हूँ और आगे का मुझे पता नहीं। और ये वीडियो इसलिए बनाया, अगर आप लोकल Tournament खेलते हो तो आपको कुछ हेल्प हो सके, और आगे अगर ई स्पोर्ट आता है तो उसमें भी कुछ हेल्प हो सके आपको। सो गाइस, वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, और इतना शेयर करो कि गरेना वालों तक पहुंच जाए ये वीडियो और वो इंडिया Esports के बारे में कुछ सोचे। तो चलो भाई लोग, मैं मिलता हूँ एक न्यू वीडियो के साथ। जय जगन्नाथ।